गाइस, क्या आप भी whatsapp auto download problem से परेशान हैं? इससे बेसिकली होता क्या है कि जब हमारे whatsapp में मल्टीपल ग्रुप्स होते हैं, मल्टीपल कॉन्टैक्ट होते हैं, तो जब भी हमारे वो ग्रुप्स या कॉन्टैक्ट में इमेज या वीडियोस आती हैं तो वो ऑटोमेटिकली डाउनलोड हो जाती हैं। हम उनको डाउनलोड करना चाहें या ना चाहें वो ऑटोमेटिकली ही डाउनलोड हो जाती हैं। इससे दो प्रॉब्लम होती है। एक तो हमारा इंटरनेट सारा यूज ये इमेजेस और वीडियोस ले जाते हैं, जिससे वो फिनिश जल्दी हो जाता है, ठीक है। और दूसरी प्रॉब्लम होती है स्टोरेज की, क्योंकि ये डाउनलोड होकर हमारी गैलरी में पहुंच जाते हैं, जिससे हमारी फ़ोन की स्टोरेज फुल होती रहती है। तो आज की इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूँ कि आप किस तरह से आप किस तरह से इस ऑप्शन को ऑफ कर सकते हैं और आप जिस इमेज और वीडियोस को चाहेंगे वही इमेज और वीडियो डाउनलोड होगी। जिस पर आप क्लिक करेंगे वही इमेज और वीडियो डाउनलोड होगा, बाकी नहीं होगा। तो चलिए हम चलते हैं अपनी मोबाइल स्क्रीन पर और समझते हैं कि आप ये किस तरह से कर सकते हो ये ऑफ। बस आपको इसमें केवल एक ही प्रॉब्लम देखने को मिलेगी, आपके मोबाइल में यानी कि आपके whatsapp में जो भी वॉइस मैसेज आएंगे वो बस ऑटोमेटिकली डाउनलोड होंगे, बाकी आप सब पर कंट्रोल कर सकते हैं। तो चलिए हम चलते हैं अपनी whatsapp स्क्रीन पर, यानी कि मोबाइल के whatsapp की स्क्रीन पर, और समझते हैं कि आप इसको किस तरह से कर सकते हैं। तो गाइस, अब हम अपने मोबाइल के स्क्रीन पर आ गए हैं। अब हम चलते हैं अपने whatsapp में, और whatsapp में जाने के बाद हम समझते हैं कि वो कौन सा ऑप्शन है जिसको हमें ऑफ करने की ज़रूरत है, ठीक है। मुझे लगता है मेरे में शायद सारे ऑफ होंगे क्योंकि मैं इसको करके रखे रहता हूँ ऑलरेडी, ठीक है। फिर भी हम इसको समझ लेते हैं, ठीक है। आपको थ्री डॉट्स पर क्लिक करना है, इसके बाद आपको सेटिंग्स पर क्लिक करना है। सेटिंग्स पर क्लिक करेंगे कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। इसके बाद आपको जाना है स्टोरेज एंड डाटा में, आपको उसमें क्लिक करना है। इसके बाद आपको नीचे दिखेगा, यहाँ पर ये दिख रहा है ना media auto download, और यहाँ पर नीचे ये भी लिखा है voice message are always automatically download, यानी कि आप वॉइस मैसेज पर जो वॉइस मैसेज होते हैं उन पर आप रोक नहीं लगा सकते, बाकी आप सब पर रोक लगा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर तीन ऑप्शन है, इन तीनों को हम समझ लेते हैं, ठीक है। व्हेन यूजिंग मोबाइल डाटा, तो आप इसको क्लिक करना है। मेरे में ओनली फ़ोटो चूज़ है, यानी कि जब मेरे में कोई इमेज सेंड करेगा तो वो ऑटोमेटिकली डाउनलोड हो जाएंगे, और मैंने सभी को ऑफ कर रखा है, ठीक है। इसमें ऑडियो पर भी है, ठीक है। आपको अगर आपके में इन सभी में टिक होगा, क्योंकि आपके ऑटोमेटिकली डाउनलोड होते हैं तो सभी में टिक होगा, तो आपको क्या करना है, इन सभी को अनटिक कर देना है और ओके कर देना है। अब आपके मोबाइल डाटा से कोई भी इमेज या वीडियो डाउनलोड या डॉक्यूमेंट्स डाउनलोड नहीं होगी, ठीक है। इसके बाद अगर आप वाईफाई से कनेक्टेड करते हैं अपने मोबाइल को, तो वाईफाई से भी इसमें कमांड देंगी When connected on wifi, जब आप वाईफाई से कनेक्टेड रहो तो उस टाइम पे आपकी क्या डाउनलोड होना चाहिए, आप उसको भी कंट्रोल कर सकते हो। तो यहाँ पे सभी सिलेक्टेड हैं, आप चाहें तो सभी को ऑफ करके ओके कर सकते हैं। यानी कि चाहे मैं डाटा ओपन करूँ या वाईफाई से रहूँ, मेरे में कोई भी मीडिया मेरी परमिशन के बिना डाउनलोड नहीं होनी चाहिए, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है when roaming. तो रोमिंग में भी आप यही कर सकते हैं कि आप सभी को ऑफ़ कर सकते हैं। मेरे में ऑफ ऑलरेडी है, आप चाहें तो सबको ऑन रख सकते हैं और चाहें तो सबको ऑफ रख सकते हैं और आपको क्लिक कर देना है। सभी मैंने अपन इन सभी ऑप्शन में हम लोगों ने नो मीडिया कर दिया, यानी अब हमारे whatsapp में जो भी इमेज या वीडियोस या डॉक्यूमेंट्स आएगी वो तभी डाउनलोड होगी जब हम उस पर क्लिक करेंगे डाउनलोड होने के लिए। चाहे हम डाटा ऑन रखें, चाहे हम वाईफाई से कनेक्ट रहें या चाहे हम रोमिंग में रहें, हम किसी भी सिचुएशन में रहें, हमारा वीडियोस, इमेज और डॉक्यूमेंट्स तभी डाउनलोड होगी जब हम उसमें क्लिक करेंगे, यानी कि उसमें परमिशन देंगे। आपको ऑफ़ करना है तो आप ऑफ़ कर सकते हैं, ऑन करना है तो ऑन रख सकते हैं। तो आशा करते हैं आपको ये वीडियो सही से समझ आ गया होगा कि किस तरह से आपको ऑटो डाउनलोड को ऑन करना है और ऑफ़ करना है। यहीं से आप ऑन भी रख सकते हैं और यहीं से आप ऑफ भी कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपसे मिस ना हो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें।